Hello guys, मैं आपको इस video में across the spider verse की पूरी स्टोरी एक्सप्लेन करने वाला हूं, इसलिए आप सभी इस video को लास्ट तक वॉच करें। ये मूवी काफी इंटरेस्टिंग है, बट आपको इस मूवी में एक भी पोस्ट क्रेडिट सीन देखने को नहीं मिलेगा, इसलिए आप मूवी के एंड में थिएटर में ना रुकें क्योंकि आपको लास्ट में कुछ भी दिखने वाला नहीं है। अब मुझे ये नहीं पता कि सोनी वालों ने ऐसा क्यों किया है, बट इन चीजों को छोड़ते और हमारी मूवी की स्टोरी पे बात करते हैं। इस मूवी की स्टोरी ग्वेन से स्टार्ट होती है। पहले मूवी में हमने देखा था कि ग्वेन अपने अर्थ पे वापस चली जाती है, बट इस फिल्म में ग्वेन के पास्ट के बारे में बताया जाता है। इस अर्थ में ग्वेन की पीटर के साथ बहुत अच्छी दोस्ती थी, बट इस अर्थ पे पीटर कभी spiderman बनता ही नहीं है। पीटर के बजाय ग्वेन इस अर्थ की स्पाइडर गर्ल है और पीटर भी ग्वेन की तरह कुछ स्पेशल करना चाहता था। फिर वो एक ऐसा फॉर्मूला बनाता है जिससे वो spiderman बन सके, लेकिन जब पीटर वो फॉर्मूला पीता है तो वो spiderman नहीं बनता, उसके बजाय वो एक लिजर्ड बन जाता है और पीटर ही इस अर्थ का लिजर्ड है। फिर ग्वेन और पीटर की लड़ाई होती है, मेरा मतलब कि ग्वेन और लिजर्ड की, और ग्वेन को ये नहीं पता कि वो जिसे फाइट कर रही है वो पीटर ही है। फिर ग्वेन गलती से पीटर को मार देती है और उसी टाइम कैप्टन स्टेसी ने ग्वेन को पीटर की बॉडी के साथ देख लिया, जिससे वो ग्वेन को पीटर के मर्डर का आरोपी मान लेता है। और ग्वेन के लिए बहुत मुश्किल था कि वो अपने पेरेंट्स को कैसे बताए कि वो स्पाइडर गर्ल है। फिर भी वो अपने फादर को दिल खोलकर सब कुछ बताने जा रही थी। तभी कहीं से वल्चर आ जाता है और ग्वेन के लिए मुश्किल क्रिएट कर देता है, क्योंकि वो वल्चर के आगे बहुत वीक थी। तभी वहाँ पे मिगेल आता है और उसके बैकअप के लिए स्पाइडर वुमेन भी आती है। फिर स्पाइडर पीपल्स वल्चर को हरा देते हैं। आगे हमें ये देखने को मिलता है कि जेसिका मिगेल को मना रही है ताकि ग्वेन भी स्पाइडर पीपल्स का हिस्सा बन सके। स्पाइडर पीपल्स वो समूह है जो मल्टीवर्स को ब्रह्मांड के खतरों से बचाए रखती है और मिगेल किसी कारण की वजह से ग्वेन को उसका हिस्सा नहीं बनाना चाहता था। तभी कैप्टन स्टेसी ग्वेन को घेर लेता है और वो स्पाइडर गर्ल को पकड़ने की कोशिश करता है। तब ग्वेन अपने पिता को सब कुछ बता देती है कि वो स्पाइडर गर्ल है, फिर भी उसके फादर उसको पकड़ने की कोशिश करते हैं। तभी जेसिका और मिगेल ने उसको बचाया और वो उसको अपने हेडक्वार्टर ले गए। फिर हमें अपने माइल्स की स्टोरी दिखाई जाती है और इंट्रो the spider verse को एक साल बीत चुके हैं। माइल्स अपने परिवार के प्रति अपनी जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश कर रहा है और माइल्स एक अच्छा हीरो बनने के लिए पूरा ट्राई कर रहा है और एंड में वो स्पोर्ट नाम के एक विलन से लड़ाई करता है, जो एक बिल्कुल नया विलन था। उसकी एक नॉर्मल ह्यूमन जैसी बॉडी नहीं थी, उसकी बॉडी पे काले काले धब्बे थे जिससे वो अलग अलग मल्टीवर्स में ट्रेवल कर सकता था। लेकिन स्पोर्ट एक अच्छा विलन नहीं था, इसलिए माइल्स ने उसको आसानी से हरा दिया। फिर माइल्स अपने पेरेंट्स के साथ स्कूल मीटिंग में आता है, तभी उसको पता चलता है कि स्पोर्ट भी यहाँ पे आ चुका है। फिर वो अपने पेरेंट्स को स्पोर्ट से बचाने के लिए बोल्ट लगाता है और अभी भी उसके पेरेंट्स को ये नहीं पता कि वो spiderman है। तभी वहाँ पे ग्वेन आती है स्पोर्ट को पकड़ने के लिए, क्योंकि स्पोर्ट इस यूनिवर्स का विलन नहीं है। फिर ग्वेन माइल्स को सब कुछ बताती है कि वो स्पोर्ट को पकड़ने के लिए आई है और वो एक स्पाइडर सोसाइटी की मेंबर है। फिर हमें ये पता चलता है कि स्पोर्ट को कोलाइडर के विस्फोट से पावर मिली है और सपोर्ट अर्थ अड़तालीस का एक साइंटिस्ट है और जिस मकड़ी ने माइल्स को काटा था वो इसी अर्थ की थी और उसी कोलाइडर ब्लास्ट में सपोर्ट को भी पावर मिली। फिर सपोर्ट को ये पता चला अगर वो दूसरे कोलाइडर की पावर को एब्जॉर्ब कर ले तो वो काफी पावरफुल करेक्टर बन जाएगा। ग्वेन माइल्स के साथ इतनी ज्यादा बिजी हो गई थी जिससे उसका सपोर्ट के साथ कनेक्शन टूट गया, जिससे स्कॉट इंडियन थीम वाले spiderman के यूनिवर्स में चला गया और वहां के कोलाइडर के विस्फोट की सारी एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेता है और हमारे तीनों स्पाइडर पीपल्स लोगों को बचाने में लग जाते हैं। तभी इंडिया के spiderman की प्रेमिका पुल से नीचे गिरने वाली होती है और उसी टाइम पवित्र के फादर भी फंसे होते हैं, तो वो कंफ्यूज हो जाता है कि बचाए तो बचाए किसको। तभी हमारे माइल्स भैया आते हैं और प्रभाकर के पिता को बचा लेते हैं और पवित्र प्रभाकर अपनी जी एफ को बचा लेता है। वो इस मूवी का सबसे बेस्ट सीन है क्योंकि वो इस मूवी का काफी इमोशनल मोमेंट रहा है। लेकिन तभी वो आयाम फूटने लगता है क्योंकि बहुत सारे स्पाइडर पीपल्स प्रभाकर के यूनिवर्स को बचा रहे थे और ये करना गलत है क्योंकि वो इस टाइमलाइन को खराब कर रहे हैं। तभी ऑल स्पाइडर पीपल्स को हेडक्वार्टर बुलाया गया और मिगेल माइल्स को बताता है कि तुम्हें spiderman नहीं बनना था और तुम्हारी यूनिवर्स में तुम्हारे फादर की डेथ होने वाली थी, जिससे माइल्स काफी उदास हो जाता है और वो अपने फादर को बचाने के लिए सभी स्पाइडर पीपल से लड़ाई करता है, जैसा कि हमने ट्रेलर में देखा था। लेकिन माइल्स को ये टाइमलाइन नहीं चेंज करनी थी, फिर भी माइल्स कैसे न कैसे बच के उस यूनिवर्स से भाग जाता है और वहीं पे हमारे पीटर भी दिखाई देते हैं जो अपने क्यूट से बेबी के साथ हैं। फिर भी माइल्स को कैसे न कैसे अपने यूनिवर्स में जाना था, लेकिन बाद में माइल्स को पता चलता है कि वो जिस यूनिवर्स में है उस यूनिवर्स में उसके फादर की डेथ हो चुकी है और अभी भी इस यूनिवर्स में उसके अंकल जिंदा है। इसके बाद इस फिल्म में एक बड़ा ट्विस्ट आता है। माइल्स को ये पता चलता है कि जो उसके यूनिवर्स के अंकल हैं वो इस यूनिवर्स के अंकल से बदल गए थे और जहाँ पे वो अभी है वो अर्थ फोर्टी एट है एंड यहीं से वो मकड़ी आई थी जिसने माइल्स को काटा था। अब सब कुछ एक दूसरे से कनेक्ट हो रहा है, लेकिन माइल्स ये सब कुछ जानकर काफी उदास हो जाता है क्योंकि उसके फादर अब मरने वाले हैं और माइल्स अपने फादर के साथ बिताए हुए पलों को याद करता है। मतलब ही काफी इमोशनल मोमेंट रहा है वो। एंड में वो डिसाइड करता है कि वो अपने फादर को कैसे न कैसे बचाएगा और मैगेल अभी भी अपनी टीम के साथ माइल्स को ढूंढ रहा है ताकि वो माइल्स को टाइमलाइन चेंज करने से रोक सके। और यहीं पे हमारी मूवी खत्म होती है। बट इस मूवी में कुछ भी एंड नहीं होता, ये मूवी एक अधूरापन छोड़ जाती है क्योंकि इसके बाद बहुत सारे क्वेश्चन निकलते हैं कि वो कैसे अपने फादर को बचाएगा और वो कैसे सपोर्ट को रोकेगा या फिर मैगेल ही माइल्स को पकड़ लेगा। हम कुछ भी आइडिया नहीं लगा सकते। बस across the spider verse next movie के लिए बेस क्रिएट कर जाती है। अगर मैं इस मूवी का सबसे बेस्ट सीन बताऊं तो मुझे पवित्र प्रभाकर वाला सीन सबसे बेस्ट लगा। मुझे मूवी स्पेशली काफी अच्छी लगी और ये मूवी काफी सस्पेंस भी क्रिएट करती है। और अब मैं नेक्स्ट मूवी के लिए काफी एक्साइटेड हूँ, कैसे माइल्स अपने फादर को बचाएगा या फिर वो अपने फादर को नहीं बचा पाएगा, ये सब आपको नेक्स्ट फिल्म में पता चलेगा। बाय the way, अगर आपको video अच्छी लगी हो तो प्लीज video को जरूर लाइक कर देना और ऐसी मोर वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आप इस फिल्म को थिएटर में देखना चाहते हो तो देख सकते हो, थिएटर में इस मूवी का आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा।